हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल LET ME inform में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IPS OFFICERS को मिलने वाली फैसिलिटीज़ के बारे में। IPS एक बहुत ही रेस्पेक्टेबल और पावरफुल जॉब है। यूपीएससी का एग्ज़ाम क्लियर करने के बाद आप एक IPS OFFICER बनते हैं। IPS OFFICERS को बहुत अच्छी सैलरी दी जाती है और इसके साथ ही इन्हें बहुत सी फैसिलिटीज़ भी प्रोवाइड कराई जाती हैं। अगर सैलरी की बात करें तो इनकी मंथली सैलरी मिनिमम 56,000 रुपये से लेकर मैक्सिमम टू लैक्स ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ तक हो सकती है। सैलरी पोस्ट के अकॉर्डिंग दी जाती है। ये तो बात हो गई सैलरी की। आइए अब IPS OFFICERS को मिलने वाली फैसिलिटीज़ देख लेते हैं। इसमें सबसे फर्स्ट नंबर पर जो है वो है रेजिडेंस। लगभग सभी ज़िलों में IPS OFFICERS के लिए वीवीआईपीएस एरिया में डुप्लेक्स बंगलो दिया जाता है। ये बंगला काफ़ी बड़ा होता है। इनके मेंटेनेंस के लिए बहुत से नौकर भी सरकार ही देती है, जैसे माली, सफाई कर्मी, प्रेस वाला, रसोइया आदि। सेकंड फैसिलिटी जो आपको दी जाती है वो security guards and domestic help. IPS officers को Security guards प्रोवाइड किए जाते हैं। ये Security guards घर के मेन गेट पर और घर के बाहर भी तैनात रहते हैं। इसके साथ इन्हें घर के डेली कामकाज के लिए दो नौकर भी दिए जाते हैं। थर्ड नंबर है इलेक्ट्रिसिटी एंड फ़ोन्स का। एक IPS OFFICERS को एक तय सीमा तक इलेक्ट्रिसिटी और फ़ोन का बिल नहीं देना होता। और इंटरेस्टिंग बात तो ये है कि तय सीमा इतनी ज़्यादा होती है कि ये सुविधाएं IPS OFFICERS को फ्री ही हो जाती हैं। इन्हें फ्री में इंटरनेट और एसएमएस सर्विस भी दी जाती हैं। फोर्थ फैसिलिटी जो आपको दी जाती है वो होती है ऑफिशियल व्हीकल। स्टार्टिंग में IPS OFFICERS को जीप दी जाती है, लेकिन प्रमोशन के साथ आपको कार दे दी जाती है और ड्राइवर भी सरकार ही देती है। और ऑफिशियल वर्क के लिए गाड़ी के मेंटेनेंस का खर्चा, डीजल, पेट्रोल भी सरकार ही देती है। फिफ्थ फैसिलिटी जो आपको दी जाती है वो होती है स्टडी लीव। IAS OFFICERS की तरह ही IPS OFFICERS को भी स्टडी लीव प्रोवाइड की जाती है। इसमें अगर कोई IPS OFFICERS आगे पढ़ना चाहता है देश में या विदेश में, तब उसे सरकार की तरफ से स्टडी लीव दी जाती है और IPS OFFICERS का रहने का, पढ़ने का, खाने का ये सब खर्चा सरकार ही मेंटेन करती है। आइए अब देख लेते हैं सिक्स फैसिलिटी, वो है हेल्थ बेनिफिट्स।
IPS OFFICERS को काफ़ी सारे हेल्थ बेनिफिट्स दिए जाते हैं। अगर IPS OFFICERS को कोई बीमारी है तो उनका मेडिकल में फ्री ट्रीटमेंट होता है और इसके अलावा परिवार के अन्य लोगों को भी फ्री में मेडिकल सुविधाएँ प्रोवाइड की जाती हैं। सेवेंथ जो है इसमें आपका ऑफिशियल ट्रिप। IPS OFFICERS को ऑफिशियल वर्क के लिए फ्री में हवाई यात्रा करने की छूट दी जाती है। इसके साथ ही इन्हें ट्रेन में भी फर्स्ट क्लास श्रेणी में फ्री में यात्रा करने की छूट दी जाती है। एट्थ है इसमें अनऑफिशियल बेनिफिट्स। IPS OFFICERS को काफ़ी सारे स्कूल्स और कॉलेज के फंक्शंस में मुख्य अतिथि के रूप में इनवाइट किया जाता है। इसके अलावा IPS OFFICERS को फंक्शंस और पार्टीज़ में एज ए चीफ इनवाइट किया जाता है। इसके साथ ही IPS OFFICERS को जिस ज़िले में वो पोस्टेड है उसमें होने वाले गेम्स जैसे क्रिकेट आदि के लिए वीवीआईपी पास दिया जाता है। नाइन्थ फैसिलिटी जो आपको दी जाती है वो है extra ordinary leaves. IPS officers को सभी प्रकार की लीव्स ख़त्म होने के बाद भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव दी जाती हैं, लेकिन ये लीव्स विदाउट पे होती हैं। ये लीव्स तीन महीने से लेकर अट्ठारह महीने तक हो सकती हैं। टेंथ जो इसमें फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है वो है रिटायरमेंट बेनिफिट्स। IPS OFFICERS को रिटायरमेंट के समय 80 लाख रुपए से पिचासी लाख रुपए तक दिए जाते हैं, जो IPS OFFICERS के पीएफ मतलब प्रोविडेंट फंड के पैसे होते हैं। यही नहीं, IPS OFFICER रिटायर होने के बाद भी सेवा कर सकते हैं। कई बड़ी कंपनियां इन्हें ऊंचे पोस्ट पर हायर कर लेती हैं। इसमें जो लास्ट फैसिलिटीज़ आपको दी जाती है वो होती है ऑफिशियल पासपोर्ट। एक IPS OFFICERS को नॉर्मल पासपोर्ट के साथ एक स्पेशल पासपोर्ट भी दिया जाता है। ये वाइट कलर का होता है। इस पासपोर्ट के होने से IPS OFFICERS को किसी भी एयरपोर्ट पर चेकिंग नहीं होती है और वो ऑफिशियल वर्क से जिस भी कंट्री में जाते हैं उन्हें एज ए गेस्ट वहाँ रखा जाता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी फैसिलिटीज़ हैं जो IPS OFFICERS को दी जाती हैं। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। Thank you so much.